हेलो बच्चों, वेलकम टूरी तुमाम्स ओनलाइन क्लास बच्चों, आज हम आपकी क्लास फिस्ट की गनित की पुस्तक के चैप्टर नुम्बर एट नक्षा के कुछ मल्टिपल चोईस क्वेशन आंसर करेंगे क्वेशन आंसर शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और उसी के साइड में जो बैल आइकन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं इंडिया गेट जो की भारत की राजधानी दिल्ली में स्थित है यह कौन से मार्ग पर स्थित है तो बैटा इंडिया गेट जो भारत की राजधानी दिल्ली में स्थित है कौन से मार्ग पर स्थित है वह है वेरी गुड राजपत पर इसका सही अंसर होगा खै राजपत next question question number second भारक के राश्च्रपती श्रीपरण मुखरजी का निवास्थान राश्च्रपती भवन कौन से मार्ग पर स्थित है तो यह कौन से मार्ग पर स्थित है यह भी राजपत मार्ग पर स्थित है इसका अंसर होगा option number get राजपत next question question number third जमू कश्मीर दिल्ली से उत्तर दिशा में पड़ता है यदि जमू कश्मीर से दिल्ली की तरफ यात्रा करनी पड़े तो कौन-कौन से राज्यों से गुजरना पड़ेगा तो बताओ याद है आपको map मैट्स में किया था ना map को ध्यान करो और उससे आंसर बताओ तो देखो बच्चो यह है जमू कश्मीर ठीक है और जमू कश्मीर से कहा जाना है दिल्ली की ओर दिल्ली कहा है यह रहा दिल्ली ठीक है अब आप मैप में देख सकते हैं कि जम्मू कश्मीर से दिल्ली के तरफ यात्रा करनी पड़े तो कौन-कौन से राजियों से गुजरना पड़ेगा देखो याँ या कौन-कौन से राजियों आ रहे हिमाचल प्रदेश, पंजाब और हरियाना है तो क्या ओप्षिन में हरियाना है खै में पंजाब और गै में हिमाचल तो तीनों से गुजरना पड़ेगा तो इसका अंसर क्या होगा गै सभी ठीक है नेक्सक्राशन, क्वेशन नुबर फॉर, हरियाना भारत का एक उतरी राज्य है निम्ण में से कोन सा राज्य हरियाना का पड़ोसी नहीं है कै हिमाचल प्रदेश, कै पंजाब, गै राज्जस्थान या फिर गै पिहार बिहार देखो बचो मैप में आप देख सकते हैं कि हरियाना का पडोसी कौन सा राजय नहीं है यहां है हिमाचल प्रदेश यह रहा और यह रहा पंजाब और यह क्या है यह हरियाना तो देख सकते हैं आप कि पंजाब और हिमाचल दोनों हरियाना के पडोसी राजय हैं और यह देखो ये है राज्यस्थान ये राज्यस्थान है औरेंज कलर का तो आप देख सकते हैं कि राज्यस्थान ही माचल प्रदेश और पंजाब तीनों ही हर्याना के पडोसी राज्ये हैं और अब बिहार देखते हैं कहां है देखो बिहार क्या है बिहार हर्याना का पडोसी ठीक है और हर्याना यहाँ पर है तो बिहार हर्याना का पडोसी राज्य नहीं है तो इसका सही अंसर क्या है घै बिहार नेक्स्ट क्वेशन भारत में 29 राज्य है निम्ड में से कौन से राज्य की सीमा समुद्र से लगती है कै हर्याना खै उत्तर प्रदेश गै केरल या फिर गै बिहार देखो बच्चो यहाँ पर यह है हर्याना ठीक है और उत्तर प्रदेश कहा है यह है उत्तर प्रदेश और केरल यह है और बिहार कहा है यह है बिहार है तो देखे आप देख सकते हैं कि कौन से राज्य की सीमा समुद्र से लगती है यहाँ पर समुद्र पड़ता है तो कौन से राज्य की सिमा लगेगी केरल राज्य की ठीक है और यहाँ पर कोई समुद्र नहीं है यह देखुए यह तो पीच में है मैदानी इलाके में है तो कौन सा होगा इसका आंसर आंसर होगा गय केरल ठीक है निम्ण में से कोन सा राज्य भारत के दक्षिन में स्थित है कै हिमाचल प्रदेश खै गुजरात गय तमिलनाडू या फिर घय उडिसा देखो बच्चो यह पूरवी इलाका है ठीक है पूरवदिशा पस्चिम उत्तर और यह दक्षिन ठीक अब देखो हिमाचल प्रदेश कह है यहाँ हिमाचल प्रदेश है गुजरात कहां है यह गुजरात है तमिलनाडू कहां है यह तमिलनाडू है और उडिसा कहां है उडिसा यहाँ पर है ठीक है तो आप देख सकते हैं दक्षिन में कोन सा राज्य स्थित है कोन सा राज्य स्थित है तमिलनाडू ठीक है तो आं नक्षा बनाते समय कौन सी बात ध्यान में अवश्य रखनी चाहिए कै रूडचिन्हों का ग्यान, खै दिशाओं का ग्यान, गै कै और खै दोनों या फिर गै इन में से कोई नहीं तो बताओ बच्चों नक्षा बनाते समय कौन सी बात ध्यान में रखनी चाहिए रूडचिनों का ज्यान भी होना चाहिए और दिशाओं का ज्यान भी इन दोनों बातों का ध्यान रखना चाहिए तो इसका उत्तर कौन सा होगा? कै और खै दोनो न? तो सही उत्तर होगा गै, कै और खै दोनो प्रश्न संख्या आठ नक्षे में पानी को किस रंग से दिखाया जाता है? कै, लाल, खै, पीला, गै, सफेद, या फिर गै, नीला तो किस रंग से दिखाया जाता है? नीले रंग से ना, तो इसका सही उत्तर होगा गै, नीला, पानी को नीले रंग से दिखाया जाता है Next question Question number 9 नक्षा बनाते समय पेज के उपरी हिस्से को कौन सी दिशा माना जाता है कै उत्तर, खै दक्षिन, गै पूर्व या फिर गै पश्चिम तो देखो बेटा जब नक्षा बनाते हैं तो यहाँ पूर्व दिशा होती है यहाँ पश्चिम और यहाँ कौनसी होती है उत्तर दिशा और यहाँ दक्षिन तो उपरी हिसा कौन सा ये वाला तो कौनसी दिशा होई उत्तर दिशा तो इसका आंसर है कै उत्तर Question No.10 नक्षा बनाते समय स्केल लिया जाता है यदि आपको हरियाना का नक्षा कौपी के पेज पर बनाना है तब डैश लिया जाएगा देखो कै सेंटीमिटर, खै मिटर, गै किलोमिटर या फिर गै कोई नहीं तो बच्चो हरियाना का नक्षा कौपी के पेज पर बनाना है तो इन में से देखो सेंटीमिटर, मिटर और किलोमिटर इन में से सबसे छोटा माप कौन सा है सेंटीमिटर है तो यही कौपी पर लिया जाएगा तो इसका सही उत्तर है कै सेंटीमिटर तो ये थे कुछ question answers जो आपकी किताब में से लिये गए हैं गनित की पुस्तक में से इनको अच्छे से revise कर लेना आज के लिए इतना ही काफी है, मिलते हैं फिर next वीडियो में तब तक के लिए, बाई बच्चों